बड़ी खबर आ रही राजियों दश्कों को बता देते हैं इनकाउंटर पर डीजीपी का रियक्शन सामने आया है उन्होंने काया है कि आरोपियों को पुलिस लेकर जा रही थी हतियार बरामद्गी के लिए इनको लेकर जाय जा रहा था वहां रखे हतियार से आरोपियों ने फारिंग की जवावी फारिंग में दोनों के पैर में गोली लगी अभी डीजीपी का बयान आया है उन्होंने पूरी तस्वीर स्पष्ट कर दी है बताया है कि इन सभी आरोपियों को पुलिस हतियार बरामद्गी के लिए लेकर जा रही थी और इसी दोरान जो हतियार वहां पर इन्होंने रखे थे उन्ही थियार उसे पुलिस पर फारिंग कर दी जिसके बाद पूलिस ने जवावी फारिंग की और उस जवावी फाइरिंग में सरफरास और तालिब के पैर में गोली लगी डीजीपी का बड़ा भयान उन्होंने कहा है कि नानफारा इलाके में इन्होंने हत्यार छिपा रखा था पुलिस ने पूश्ताच की और हत्यार वरामत्गी के लिए पुलिस जब इनको लेकर जा रही थी उसी दोरान इन्होंने पुलिस टीम पर फाइरिंग की पुलिस ने जवावी फाइरिंग की जिसमें इनको गोली लगी राजियो बड़ी जानकारी डीजीपी की तरफ से साजा की गई है जो मुख्यारोपी है सरफराज और दूसरा तालिब उसके पैर पर पुलिस ने गोली चलाई जिसके चलते वो गंबी रूप से गयाल हुए हाला कि फिलहाल उनकी जो इस्तिती है वो खत्रे से बाहर है तो आप देख सकते हैं कि अगर डीजीपी का बयान की माने तो किस्तने ये सातिर और कितने बे अंदाज लोग हैं कि पुलिस की गृफ्त में पुलिस पर फारी करते हुए नजार आ रहा हैं और सायद यही बे अंदाजी का नतीजा था कि उन्होंने बीना किसी अकारण राम गोपाल को सिर्फ जंडा लहराने पर गोली मार दी तो कुल मिलाकर ये एक बड़ी कामियाबी बहराइस पुलिस को हाथ लगी है इसके बाद अपुस्तास की जाएगी और कड़ी को कड़ी से जोडने का प्रयास किया जाएगा ना सिर्फ इनके उपर कारवाई की जाएगी बलकि जिन्होंने इनकी बीते तीन दिनों तक मदद की है जो लोग है उनको अस्पिताल में भरती करवाए गया है जहां उनका इलाज चल रहा है बाकी तीन आरोपियों से पुलिस पूछताच कर रही है अभी तक जो जानकारी पुलिस की तरफ से साजा की गई वो भी आपको बता देते हैं बहराइच की पुलिस कप्तान व्रिंदा शुक्ला ने का कि हां पांच आरोपियों की गिरफ्तारी हो गई है उनके पास आलाय कतल भी यानि के हत्यार भी वरामत कर लिया गया है जिससे उन्होंने राम गुपाल की थी थी थोड़ दिर पहले डीजीपी का भी रियक्शन सामने आया डीजीपी ने का है कि पुलिस ने इन सभी क को गिरफ्तार किया इन से पूछताज के आजारों पर पुलिस हत्यार बरामत करने के लिए जा रही थी जिससे इन्होंने वारदात को अंजान दिया था उसी दोरान इन्होंने